Hello everyone, welcome to my channel Aao Dekhe Jane. दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है कि पर्सनल लोन क्या होता है, पर्सनल लोन किसे कहते हैं, वह पर्सनल लोन किस काम आता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। पर्सनल लोन हम बहुत ही कम शब्दों में जानेंगे कि पर्सनल लोन क्या होता है और यह किस प्रकार की परिस्थितियों में हमें लेना चाहिए। पर्सनल लोन कोई भी व्यक्ति अपने किसी भी प्रकार के व्यक्तिगत खर्चे की पूर्ति के लिए लोन लेता है तो वह पर्सनल लोन कहलाता है। किसी भी बैंक या एनबीएफसी में जाकर आप पर्सनल लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं, जो ग्राहकों को पर्सनल लोन की सुविधा प्रदान करते हैं। पर्सनल लोन एक असुरक्षित लोन, अनसिक्योर्ड लोन की श्रेणी के तहत आता है, यानी कि यह लोन लेने के लिए ग्राहक को ऋणदाता को कोई भी चीज़ गिरवी नहीं रखनी होती या फिर कोई सुरक्षा गारंटी नहीं देनी होती है। ऋणदाता अपने जोखिम पर यह लोन ग्राहक को प्रदान करता है। पर्सनल लोन लेने के लिए सिबिल स्कोर का महत्व, जैसा कि हमने आपको बताया कि पर्सनल लोन एक अनसिक्योर्ड लोन होता है। ऋणदाता आपको आपके क्रेडिट स्कोर और आपके क्रेडिट इतिहास के आधार पर ही यह लोन आपको प्रदान करता है। इसीलिए आपको लोन लेने के लिए आवेदन करने से पहले अपने क्रेडिट स्कोर पर ध्यान देना ज़रूरी होगा। आमतौर पर 750 या इससे अधिक का स्कोर गुड स्कोर माना जाता है। कम स्कोर पर बैंक आपको लोन प्रदान नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपको लोन मिल भी जाता है तो आपको उसकी ब्याज दर अधिक देनी पड़ सकती है। भारत में पर्सनल लोन ऋणदाता, भारत में अनेक बैंक और एनबीएफसी हैं जो ग्राहकों को आकर्षक ब्याज दरों पर पर्सनल लोन प्रदान कर रहे हैं। धन्यवाद। Thanks for watching.